हेलो बच्चों, मैं उम्मीद करता हूं कि आप सब अच्छे होंगे। दोस्तों आज हम लोग इस वीडियो लेक्चर में करने वाले हैं class 9th के physics का चैप्टर गति यानी मोशन, उसका आज हम लोग करने वाले हैं लेक्चर नंबर 3। और इस लेक्चर में आइए हम लोग बहुत ही इम्पोर्टेंट इम्पोर्टेंट टॉपिक पर डिस्कस करने वाले हैं दोस्तों। तो भाई बस वीडियो को अंत तक देखिएगा और यदि अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और अपने प्यारे प्यारे दोस्तों के पास जरूर शेयर कीजिएगा। और दोस्तों समझ में नहीं आएगा तो कमेंट जरूर कीजिएगा और यदि समझ में भी आ जाए तो कमेंट करना ना भूलिएगा। तो चलो भाई स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट कर रहे हैं दोस्तों, तो यहाँ पे एक बहुत ही अच्छा टॉपिक की बात हम लोग करने जा रहे हैं, उसका नाम है ऑडोमीटर। क्या? ऑडोमीटर। अब ये ऑडोमीटर क्या होता है, इसको इंग्लिश में भी ऑडोमीटर ही कहते हैं, ठीक है। अब भाई आइए अब हम लोग इसको बहुत ही अच्छा से समझ लेते हैं। गाड़ी देखे होंगे, चलिए हम लोग फोर व्हीलर तो नहीं चला पाते हैं <clears throat> लेकिन दोस्तों हम लोग टू व्हीलर तो आराम से चलाते हैं ना, और अधिकतर नाइन्थ के बच्चे टू व्हीलर चला लेते हैं। लेकिन दोस्तों बस चलाइए, आराम से चलाइए। तो जब हम लोग टू व्हीलर चलाते हैं दोस्तों, तो मान लीजिए घर से स्कूल गए, स्कूल जब गए तो घर पे जब थे तो आप देखिए, देखिए जहां पे लाइट होता है, ठीक है, जहां पे लाइट होता है जिसको हम लोग मुंडी कहते हैं गाड़ी का, है ना, हैंडल के साथ जुड़ा होता है, उस मुंडी में आप देख रहे होंगे कि ऐसे गोल गोल उसमें एक कांटा होता है, कांटा ऐसे ऐसे होता है। उसके बाद वहां नीचे पे देखेंगे कि जैसे घड़ी में होता है ना, घड़ी में उस जैसे डेट दिखाता है वैसे ही वहां पे एक नंबर दिखाता है। और वो नंबर जो होता है मेरे भाई लोग, उस नंबर को हम लोग दूरी कहते हैं। यानी जैसे या घर पे जब थे तब मान के चलिए मेरा ऑडोमीटर, वही गोल जो दिखता है ना वही होता है ऑडोमीटर, जो गाड़ी में मुंडी में जो गोल एगो लगा हुआ होता है घड़ी जैसा, ठीक है, और जिसमें दूरी को मापता है, ठीक, speed को भी बताता है कि आप कितना speed चल रहे हैं अभी, उसी को हम लोग ऑडोमीटर कहते हैं, ठीक है दोस्तों, क्लियर है। तो वहां पे जो नंबर दिखता है वो हमारे द्वारा तय की गई दूरी होती है। जैसे मान लीजिए अभी हम घर पे थे तो घर पे मेरा ऑडोमीटर में हम देखें तो पूरा मेरी गाड़ी जो चली थी 500 किलोमीटर चली थी।
अब अपना कॉलेज जो, अपना स्कूल जो है ना भाई, घर से 5 किलोमीटर दूर है। तो हम जैसे ही कॉलेज गए वहां देखे 505 किलोमीटर, यानी हमने तय कितना दूरी किया, 5 किलोमीटर दूरी किया, इसलिए वो 505 किलोमीटर हो गया। तो यहां से एक चीज समझ में आता है कि ऑडोमीटर जो होता है दोस्तों, वो वाहनों में लगा एक यंत्र होता है जो हमारे द्वारा तय की गई दूरी को मापता है, यानी वाहन के द्वारा तय की गई दूरी को मापता है, उसी को हम लोग क्या कहते हैं, ऑडोमीटर कहते हैं। ठीक है, तो चलिए इसको थोड़ा डिफाइन कर लेते हैं। लिखेंगे ऑडोमीटर, ऑडोमीटर एक यंत्र होता है, एक यंत्र होता है जो, जो वाहनों, वाहन मीन्स गाड़ी वगैरह, जो वाहनों द्वारा तय की गई दूरी, तय की गई दूरी को प्रदर्शित करता है, प्रदर्शित करता है। ठीक है, उसी को हम लोग ऑडोमीटर कहते हैं। जैसे आप देखे होंगे गाड़ी जो होता है, गाड़ी में हम लोग देखते हैं कि ये ऐसे करके उसके मुंडी में गोल होता है, यहाँ पे नंबर उठने के लिए इतना सा खाली जगह होता है, उसके बाद ऐसे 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 करके डॉट डॉट दिया हुआ है, ये नंबर दिया हुआ होता है और एक कांटा होता है। जब हम लोग चलते तो कांटा ऐसे बढ़ जाता है, फिर रुक जाते हैं, जीरो में आ जाता है। यही जो होता है इसी को हम लोग कहते हैं ऑडोमीटर। और यहाँ पे आपका जो तय की गई दूरी है उसको लिख, लिखा हुआ आता है। ठीक है भाई, तो क्या है ऑडोमीटर, एक यंत्र है जो वाहनों द्वारा तय की गई दूरी को मापता है। इधर तो क्लियर हो गया होगा दोस्तों। तो आइए अब हम लोग डिस्कस करने वाले हैं चाल, क्योंकि चाल बड़ा इंपॉर्टेंट चीज है। चाल जिसको हम लोग बोलते हैं speed. ठीक है भाई लोग, क्या बोलते हैं, speed. तो चाल किसे कहते हैं, लिखेंगे इकाई समय में, इकाई समय में किसी वस्तु द्वारा या वस्तु द्वारा, वस्तु द्वारा तय की गई दूरी को चाल कहा जाता है, चाल कहा जाता है। ठीक है, क्या कह रहे हैं कि इकाई समय में। तो दोस्तों देखिए इकाई समय ही होना चाहिए, चाहे वो घंटा में हो, चाहे वो मिनट में हो, चाहे वो सेकेंड में हो। इकाई का मतलब होता है दोस्तों एक। इकाई का मतलब क्या होता है? एक। यानी एक घंटा में जितना दूरी तय होता है उसी को हम लोग चाल कहते हैं, या एक मिनट में जितना दूरी तय होता है उसी को चाल कहते हैं, या फिर एक सेकंड में जितना दूरी तय होता है उसी को हम लोग चाल कहते हैं। जैसे मान लीजिए यहां पे एक कोई वस्तु है बिंदु ए पर, ये एक घंटा में, एक घंटा में स्थान बी तक गया, ठीक है, एक घंटा में ये कितना 50 किलोमीटर चला। कितना में दोस्तों? 50 किलोमीटर एक घंटा में। या फिर आप कह लीजिए कि एक वस्तु है, ये यहां से एक वस्तु है जो स्थान ए से या स्थिति ए से स्थिति बी तक जाता है, ये एक मिनट में दोस्तों 5 किलोमीटर की दूरी तय किया। यानी देखिए एक यूज होगा, या तो एक घंटा या फिर एक मिनट, यानी एक मिनट में जो दूरी तय किया उसी को हम लोग ने क्या कहा दोस्तों, उसी को हम लोगों ने चाल कहा। या फिर एक घंटा में जो दूरी तय होती है उसी को चाल कहते हैं। अर्थात दोस्तों यहां पे तो समझ में आ ही गया होगा, अर्थात चाल बराबर क्या होता है भाई, अर्थात चाल बराबर होता है दूरी बटे समय। क्या होता है भाइयों? दूरी बटे समय। अगर आप इसको मैथमेटिकल फॉर्म में लिखोगे, मैथमेटिकल फॉर्म में लिखोगे तो ये क्या हो जाएगा भाई, ये हो जाएगा, हम लोग चाल को v से डिनोटेड करते हैं और दूरी को d से डिनोटेड करते हैं और समय को t से डिनोटेड करते हैं मेरे भाई लोग। यानी यहां पे अगर देखें तो मैथमेटिकल फॉर्म में वो, चाल का फॉर्मूला क्या हो जाएगा, v बराबर d बटे t। अब हम लोग देखते हैं कि इसका मात्रक क्या होना चाहिए। इसका अब हम लोग देखते हैं इसका एसआई मात्रक। तो भाइयों अगर आप एसआई मात्रक की बात करें तो दूरी को हम लोग क्या बोलते हैं, दूरी का मात्रक मीटर होता है और टाइम का सेकेंड होता है, तो मीटर पर सेकेंड। दोस्तों इसी चीज को अगर ये बटे में है ना, ये बटे में ऊपर ले जाओगे तो इसमें पावर लग जाता है, मीटर पर सेकेंड। क्या हिंदी में मीटर प्रति सेकेंड, प्रति सेकेंड, ठीक है, मीटर प्रति सेकेंड। अब भैया बात यह है कि सर हम लोगों ने तो यहाँ पे एक चीज बड़ी अच्छी चीज सीखा कि चाल जो होता है, चाल का ऐसा ही मात्रक क्या होता है, मीटर पर सेकेंड होता है या मीटर प्रति सेकेंड होता है। लेकिन चाल की बात करो दोस्तों तो चाल जो होता है ना, चाल एक सदिश राशि होता है, चाल एक सदिश राशि होता है, सदिश, सॉरी सदिश बोलते हैं, अदिश राशि होता है, क्योंकि चाल की कोई दिशा नहीं होती है, अदिश राशि होता है। ठीक है भैया, चाल क्या होता है, एक अदिश राशि होता है। और याद रखना मेरे भाई लोग और दीदी लोग, चाल कभी भी नेगेटिव यानी ऋणात्मक और जीरो नहीं होता। यानी अगर आप देखें तो चाल हमेशा क्या होता है भाई लोग, चाल हमेशा पॉजिटिव होता है, अर्थात हमेशा धनात्मक होता है। चाल हमेशा धनात्मक होता है। और क्या दोस्तों, चाल कभी भी शून्य या ऋणात्मक नहीं होता है, यानी चाल कभी भी, कभी भी शून्य या ऋणात्मक, ऋणात्मक नहीं होता है। ठीक है भाई लोग, चाल जो होता है कभी भी ऋणात्मक या शून्य नहीं होता है, और चाल की कोई डायरेक्शन नहीं होती है मेरे दोस्त। अब बात यह है कि चाल कितने प्रकार के होते हैं। तो दोस्तों चाल जो होता है, चाल का अगर आप देखोगे टाइप, चाल जो होता है भाइयों, चाल आपका दो प्रकार का होता है। चाल कितने प्रकार का होता है? दो प्रकार का होता है। एक होता है आपका एक समान चाल, एक समान चाल, ठीक है, इसको हम लोग इंग्लिश में बोलते हैं यूनिफॉर्मली speed और एक होता है दोस्तों असमान चाल, असमान चाल जिसको हम लोग बोलते हैं नॉन यूनिफॉर्मली speed. ठीक है भाई लोग, नॉन यूनिफॉर्मली speed. अब आइए इसको थोड़ा बढ़िया से हम लोग समझने की कोशिश करते हैं। अब देखिए दोस्तों, एक समान चाल हम लोग किसको कहते हैं, ठीक है, लिखेंगे किसी वस्तु द्वारा, किसी वस्तु द्वारा निश्चित समय में, निश्चित समय में, हाँ, निश्चित समय में समान चाल से, निश्चित समय नहीं लिखे ना, निश्चित समय में, ठीक है, समान चाल से दूरी तय करता है तो उसे एक समान चाल कहा जाता है, चाल कहा जाता है। ठीक है भाई, एक समान चाल कहा जाता है। अब बोलोगे सर ये कैसे हम लोग समझेंगे? मान लीजिए, मान लीजिए कि यहां पे मेरा घर है ए, हमको जाना यहां पे है बी तक, ठीक है, तो यहां से यहां तक एकदम दोस्तों अगर ये मान लीजिए हमने बाइक चलाया तो 20 किलोमीटर प्रति घंटा के रफ्तार से ही चलाया, जबकि यहां से यहां तक मेरा दूरी था कितना, मान के चलिए 40 किलोमीटर। तो 40 किलोमीटर चलने में हमको 2 घंटा लगा। इसका मतलब यहां साफ-साफ पता चल रहा है कि 20 किलोमीटर जो है हम लोगों ने 1 घंटा में तय कर लिया, तब ना दूसरे घंटा में हमने 40 किलोमीटर तय किया है ना, तब ना। और ऐसे भी हम जब जा रहे थे, जिस दिन ऐसे करके मान लीजिए अपने हिसाब से चल रहे थे, कभी 10 का speed चला रहे थे, कभी 20 का speed चला रहे थे, तो जब आप अलग-अलग speed से चलाओगे तो वो एक समान चाल नहीं हुआ। अगर आप कहीं जा रहे हो तो 20 के 20 किलोमीटर प्रति घंटा के speed से चला रहे हो तो आप उतना ही चलाओगे बाइक हो या जो भी चीज चला रहे हैं, तो वो आपका क्या हो गया, एक समान चाल, क्योंकि वहां पे speed जो है ना, चाल जो है ना, हर जगह आपका समान होगा।
ठीक है, इसलिए हम लोगों को यहां तक दो घंटा पहुंचने में लगा, मतलब हर घंटा में बीस बीस किलोमीटर हम लोगों ने दूरियां तय की। इसलिए ये क्या हो गया आपका, ये हो गया आपका एक समान चाल हो गया। अब भैया यहां पे हमको जहां तक लगता है ये नहीं हो पाएगा, इसलिए आप लोग इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, फिर हम लोग असमान चाल को समझते हैं। तो मेरे भाई लोग, हमको जहां तक लग रहा है कि आप लोग को समझ में जरूर आ रहा होगा, दया आ रहा है ना भैया, एकदम आ रहा है। तो चलिए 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 इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। तो अब हम लोग करते हैं दोस्तों असमान चाल को, लो कर लेते हैं असमान चाल, ठीक है, असमान चाल लिखेंगे। किसी वस्तु, किसी वस्तु द्वारा निश्चित समय में, निश्चित समय में, ठीक है, निश्चित समय में समान चाल से, समान चाल से दूरी तय नहीं करता है, नहीं करता है, तो ऐसे चाल को, चाल को असमान चाल कहा जाता है, कहा जाता है। बोल हाँ सर, बिल्कुल बिल्कुल। जैसे देखिए दोस्तों, यहां मान लीजिए आपका घर है या मेरा घर, किसी का भी, आप कहां गए, यहां तक गए, बिंदु बी तक गए, जबकि इसका दूरी जो था वो 40 किलोमीटर टोटल था। बीच में यहां पे इधर, यहां से बिंदु सी से यहां तक मान लीजिए 20 किलोमीटर है, ठीक है, और यहां से यहां तक 20 किलोमीटर है। लेकिन हम जब यहां से यहां तक चलें दोस्तों तो एक घंटा नहीं बल्कि 20 किलोमीटर दूरी तय करने में, 20 किलोमीटर दूरी तय करने में हमको डेढ़ घंटा लग गया।
ठीक है। और दूसरा 20 किलोमीटर दूरी तय करने में, दूसरा 20 किलोमीटर दूरी तय करने में हमको मात्र एक घंटा लगा। क्या लगा दोस्तों? मात्र एक घंटा लगा। जबकि पहले हम देखिए, पहले 20 किलोमीटर डेढ़ घंटा में तय किए और अब 20 किलोमीटर हम एक घंटा में तय कर रहे हैं। यानी यहां पे मेरा समय निश्चित अगर हम करेंगे, समय मान लीजिए समय, तो एक घंटा में ये कितना करेगा, जहां तक उम्मीद है कि ये 15 किलोमीटर करेगा। तो एक घंटा में एक बार में 15 किलोमीटर हो रहा है और एक बार में एक घंटा में 20 किलोमीटर हो रहा है, तो दूरी क्या हो रहा है, अलग अलग हो रहा है, है ना। यानी चाल जो है दोस्तों, यहां पे चाल अलग है और यहां पे चाल अलग है। और जब अलग अलग चाल से डिस्टेंस को तय किया जाएगा तो उसको हम लोग कहेंगे असमान चाल कहेंगे, है ना। क्लियर हो गया। अब आइए दोस्तों, हम लोग जो करने वाले हैं औसत चाल। क्या? औसत चाल। औसत चाल को भाइयों हम लोग बोलते हैं एवरेज, average speed. आओ जी औसत चाल को भी समझते हैं पूरा बढ़िया से। पहले क्या करते हैं, इसको डिफाइन कर लेते हैं और एकदम खुल्लम खुल्ला समझेंगे, बस बात खत्म। तो भैया इसको पहले डिफाइन कर लेते हैं। लिखेंगे, जब कोई वस्तु द्वारा तय की गई की गई कुल दूरी, हाँ कुल दूरी और, और उस दूरी, उस दूरी को तय करने में लगा कुल समय, क्या लगा कुल समय के अनुपात, अनुपात को औसत चाल कहा जाता है। चलिए डेफिनेशन कर लिए, आइए इसको एकदम आराम से समझते हैं, ठीक है, घबराने वाली बात नहीं है कि औसत चाल क्या होता है। पहले एक काम करते हैं, इसका फॉर्मूला वगैरह सारा कर लेते हैं ना। तो औसत चाल बराबर क्या होता है, अर्थात अर्थात औसत चाल बराबर तय की गई कुल दूरी तथा त-, दूरी तय करने में लगा कुल समय तथा दूरी, दूरी तय करने में लगा कुल समय। ठीक है भाई, ये हो गया हम लोगों का एक फॉर्मूला। इसी को अगर आप मैथमेटिकल फॉर्म में लिखोगे तो एवरेज यानी औसत चाल जो होता है, औसत चाल को हम लोग V A V, A V means average बराबर कुल दूरी को डी मान लीजिए। चलिए कुल दूरी को दोस्तों क्या मान लेंगे, डी मान लेंगे, और कुल समय को टी मान लीजिए। ठीक है, अब आइए इसको समझ लेते हैं पहले, फिर इसका यूनिट क्या होगा, कौन राशि होगा, ये भी हम लोग समझने वाले। मान लीजिए आपका घर यहां है बिंदु ए पर, और आपको जाना कहां है दोस्तों, बिंदु बी तक, जिसकी दूरी हम देखें तो टोटल 100 किलोमीटर है। क्या है, 100 किलोमीटर है। ठीक, अब हम गए यहां से यहां तक, एक घंटा हमको लगा कितना, 20 किलोमीटर तय करने में, कितना, एक घंटा। अगला 20 किलोमीटर तय करने में हमको कितना लगा दोस्तों, डेढ़ घंटा। कितना, डेढ़ घंटा। ठीक है, और अगला 20 किलोमीटर दूरी तय करने में हमको कितना लग जाता है, 2 घंटा। समझिए बात को, 2 घंटा। और अगला दूरी तय कर, अगला 20 किलोमीटर तय करने में हमको लगता है मात्र 30 मिनट यानी आधा घंटा। और दोस्तों उसके बाद बिंदु बी तक 20 किलोमीटर और तय करने में हमको लग जाता है 3 घंटा। तो यहां पे आप देख रहे होंगे दोस्तों, हर 20 किलोमीटर दूरी तय करने में हमको अलग-अलग समय लग रहा है। तो अब क्या हम करेंगे, ये टोटल समय को हम जोड़ देंगे। ठीक है, हमको एक चाल निकालना है कि हम कितना एक घंटा में चल पा रहे हैं। तो अब क्या करेंगे दोस्तों, इस 100 को ये टोटल टाइम जोड़ करके भागा दे देंगे, तो जितना आएगा ना, मान लीजिए 100 और इधर मेरा हो गया 10 घंटा।
तो 100 को 10 से भाग दे देंगे तो कितना, 10 किलोमीटर आएगा। यानी एक घंटा में एवरेज हमने निकाला कि हर एक घंटा में हम कितना चल पा रहे हैं अपने वाहन से, तो 10 किलोमीटर प्रति घंटा से चल रहे हैं। लेकिन अगर ऐसे करके देख रहे हैं तो हर एक घंटा डेढ़ घंटा में, मतलब हर 20 किलोमीटर में मेरा समय क्या हो रहा है, चेंज हो जा रहा है, क्योंकि रास्ता सही नहीं हो पा रहा। तो हमने क्या किया, सब दूरी को एक जितना दूर गए उस दूरी को ऐड किए, ठीक है, और कितना समय लगा, जैसे 5 घंटा लग गया, 7 घंटा लिया, उसको हम लोग क्या करेंगे, मान लीजिए 20 किलोमीटर, 50 60 70 किलोमीटर तय किए 5 घंटा में, तो उस 5 घंटे से अगर हम डिवाइड कर देंगे तो मेरा औसत चाल आ जाएगा। और आइए ना, अभी हम लोग समझने वाले हैं, एक न्यूमेरिकल से समझेंगे कि किस तरह से औसत चाल निकाला जाता है। तो दोस्तों अब बात यह है कि औसत चाल जो आपने बताया सर, तो औसत चाल का एसआई मात्रक क्या होगा? तो दोस्तों औसत चाल जो है, औसत चाल का एसआई मात्रक अगर आप देखने जाओगे तो चाल का जो एसआई मात्रक था वही इसका भी होगा, इसका भी एसआई मात्रक वही होगा, मीटर प्रति सेकेंड। अगर आप देखोगे ये भी चाल से रिलेटेड है तो ये भी पॉजिटिव ही होगा। क्या होगा? औसत चाल आपका याद रखना धनात्मक ही होगा, ठीक है भाई। क्या होगा? धनात्मक ही होगा, जीरो कभी नहीं होगा, शून्य कभी नहीं होगा। अगर आप राशि की बात करोगे, किसकी राशि की बात करोगे दोस्तों, तो ये अदिश राशि ही होगा। क्या होगा? अदिश राशि ही होगा, ठीक है। क्या होगा भाई? अदिश राशि ही होगा। क्लियर है? यहां तक आप लोग एक काम करिए मेरे बड़े बड़े भैया, छोटे छोटे दीदियों, जल्दी इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, फिर हम लोग आगे देखते हैं मेरे भाई लोग और दीदी लोग। चलिए ले लीजिए।